नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ब्रांच लोन एप्लीकेशन के अकाउंट को डिलीट कैसे कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी ब्रांच लोन एप्लीकेशन के अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना है branch loan app. Branch loan app search करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ब्रांच लोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो गए जहाँ पर मैंने ब्रांच लोन एप्लीकेशन को पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। इसके बाद गए जहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रांच लोन एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप ब्रांच लोन एप्लीकेशन के अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो गए जहाँ पर आपको ऊपर के और प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको ब्रांच लोन एप्लीकेशन को डिलीट करने के लिए यहां पर आपको कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। तो गए जहां पर आप देख सकते हैं यहां पर ब्रांच लोन एप्लीकेशन के अकाउंट को डिलीट करने के लिए ऐसा कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। तो गए जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप ब्रांच लोन एप्लीकेशन के अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो गए जहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऐप सपोर्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ऐप सपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऐप सपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहाँ पर आपको ईमेल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गए जहाँ पर आपको ईमेल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ईमेल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ब्रांच लोन एप्लीकेशन के कस्टमर केयर को यहाँ पर आपको मेल करना है। तो गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सब्जेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गए जहाँ पर आपको सब्जेक्ट में टाइप करना है delete my account. Delete my account type करने के बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने टाइप किया है डिलीट my account. इसके बाद गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मैसेज को टाइप करना है। तो गए जहाँ पर मैंने मैसेज को टाइप कर लिया है। तो गए जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने मैसेज में टाइप किया dear branch team please help me, I will delete my account. तो गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं मैसेज टाइप करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऊपर के और शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका मेल कस्टमर केयर के पास जाएगा। और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रांच लोन एप्लीकेशन का कस्टमर केयर आपका मेल चेक करेगा। मेल चेक करने के बाद गाइस जहाँ पर आपको रिप्लाई करेगा कि आपका अकाउंट है वो परमानेंटली डिलीट कर लिया गया है। तो गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इजी तरीके से ब्रांच लोन एप्लीकेशन के अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना।